बहुत टाइम से एक प्रोजेक्ट में काम कर रहे हो और आपने अपने जो भी काम किया वो आपने अपने क्लाइंट को भेजा, क्लाइंट ने बोला कि ये फुटेज सही नहीं है, दूसरी फुटेज लो। अब आप एग्जिस्टिंग फुटेज पे सारे इफेक्ट वगैरह सब लगा चुके हो, स्केलिंग कर चुके हो, एनिमेशन कर चुके हो, बहुत कुछ कर चुके हो और अब बोला गया कि भाई फुटेज चेंज कर दो। या फिर ये भी हो सकता है कि पहली फुटेज जो थी अलग फ्रेम में शूट हो गई थी, गलत फ्रेम था, पर आप उसमें या रेजोल्यूशन गलत था या फिर उसका फ्रेम पर सेकंड गलत था और आपको लगा कि दूसरी उस कैमरामैन ने फिर दोबारा ढंग से ठीक से शूट किया, पर आपके पास पहले क्लिप थी। इन शॉर्ट, अगर आपको कभी भी आप टाइमलाइन के ऊपर आप कोई किसी क्लिप के ऊपर क्लिप के ऊपर ग्रेडिंग ग्रेडिंग वगैरह या एनिमेशन वगैरह कर चुके हो और बाद में आपको लगता है कि ये क्लिप मुझे चेंज करनी है, replace with clip, तो वो कैसे कर सकते हो, उससे आप कैसे बच सकते हो। और <laughs> इससे कई बार बचे भी हैं हम, <laughs> बहुत बचे हैं। <coughs> इसने बहुत हेल्प किया। चलो बताता हूँ वो है क्या। और <laughs> चलिए अब मुझे कुछ एक एक टाइम याद आ गया इसलिए हंस रहा हूँ। चलिए बताता हूँ वो क्या है। तो देखिए, replace with clip को समझने के लिए आ, मैंने कुछ एक प्रोजेक्ट लिया जिसके अंदर कुछ ऐसी टाइमलाइन के ऊपर कुछ वीडियोस डाल दी हैं। फॉर एग्जांपल ये क्लिप है मेरी, ये डॉक्टर वाली क्लिप है, <laughs> ठीक है। जो लोग मेरी वीडियोस देखते हैं उनको पता होगा मैं ये चुनिंदा कुछ क्लिप्स हैं वो यूज़ करता हूँ, ठीक है। अभी ये क्लिप को मुझे रिप्लेस करना है, पर इससे पहले हमको एक प्रॉब्लम क्रिएट करना है। प्रॉब्लम ये क्रिएट करना है कि मैंने एक इस क्लिप के ऊपर कुछ कलर ग्रेडिंग किया, ठीक है, और, और इसी क्लिप के ऊपर सॉरी इफेक्ट्स कंट्रोल में मैंने कुछ ट्रांसफॉर्म में भी कुछ चेंज कर रखा है, मोशन वगैरह में कुछ चेंज कर रखा है, स्केलिंग मैंने बढ़ा रखी है। बाद में मुझे पता लगा कि इस क्लिप को मुझे चेंज करना पड़ रहा है, तो मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करूँगा, अरे भाई राइट क्लिक करूँगा और देखिए यहाँ पे replace with clip का जो ऑप्शन है वो ग्रेड आउट आ रहा है। क्यों? क्योंकि replace with clip करना तो है पर उसको बताना पड़ता है कहाँ से करना है। तो मैंने क्या किया, फॉर एग्जांपल ये, ये जो एफ वन वाली जो क्लिप है मेरी, मुझे इस डॉक्टर वाली क्लिप को इससे रिप्लेस करना है। तो मैंने राइट क्लिक किया और अब देखिए वो ग्रेड आउट नहीं है और मुझे ऑप्शन दे रहा है फ्रॉम बिन, ठीक है। अब ऑप्शन दे रहा है मुझे फ्रॉम बिन। जैसे मैं फ्रॉम बिन पे क्लिक करूँगा तो देखिए वो जो क्लिप थी मेरी एज इट इज़ मेरी इससे फॉर्मूला एफ, एफ वन वाले जो क्लिप थी उससे रिप्लेस हो गई। उसका ड्यूरेशन चेंज नहीं किया उसने। फॉर्मूला वन वाली जो क्लिप थी, एफ वन वाली क्लिप थी, उसके अंदर सिर्फ इतना ही कॉन्टेंट है, इसलिए बाकी सारा का सारा ग्रेड आउट है, क्योंकि पुरानी वाली क्लिप थी वो लंबी थी, ये वाली क्लिप थोड़ी छोटी है, तो उसने सिर्फ इसको इतना ही रिप्लेस किया है। कंट्रोल जेड करता हूँ, मैंने कहा कि आप इसको डांसिंग वुमेन वाला जो क्लिप है उससे रिप्लेस करो फ्रॉम बिन, तो ये उससे रिप्लेस हो गई है। और जूम भी है और देखिए उसके अंदर कलर भी किया हुआ ही है, देखा, समझ गए। ये चीज़ इसका ड्यूरेशन ज़्यादा था, समझ गए होगे, ठीक है। अभी ये तो था बिन से, मतलब प्रोजेक्ट विंडो से आपको आपको कोई क्लिप रिप्लेस करनी होती है। मैं इसको कंट्रोल जेड करके वापस कर देता हूँ, ठीक है। अभी ये जो ऑप्शन थे, पहले तो सेलेक्ट कर लो, तब आपको वो ऑप्शन दिखेंगे, replace with clip from source monitor और from source monitor match frame, ये क्या है, ठीक है। जैसे बिन वाला ऑप्शन के लिए आपको बिन सेलेक्ट करना जरूरी था, वैसे सोर्स मॉनिटर वाले के लिए सोर्स मॉनिटर जो है उसके अंदर कोई क्लिप ओपन होनी चाहिए। जैसे डांसिंग मैन वाली डबल क्लिप क्लिप पे मैंने डबल क्लिक किया तो देखिए मेरा जो डांसिंग मैन वाली क्लिप है वो मेरी सोर्स मॉनिटर के अंदर ओपन हो गई है। और अब मैं इस पर राइट क्लिक करूंगा तो मेरे को वो ऑप्शन दिखेंगे फ्रॉम सोर्स मॉनिटर। मैंने क्लिक किया तो सोर्स मॉनिटर से चेंज हो गई, जो सोर्स मॉनिटर में क्लिप थी उसे चेंज हो गई, ड्यूरेशन वही है, देखा आपने, ड्यूरेशन वही है सोर्स मॉनिटर। अब ये from source monitor match frame क्या है? अब देखिए मैच फ्रेम क्या होता है। मैच फ्रेम क्या करता है, जैसे आपने यहाँ पे आप कोई फ्रेम चूज करो, मान लो मैंने ये फ्रेम चूज किया जहाँ पे बंदा ऐसे फेस इधर है, ठीक है। पहले मैं इसमें इफेक्ट कंट्रोल में से इसके ऊपर से ये हटा दूँ क्योंकि वो जूम बहुत ज़्यादा हो गया है, <laughs> ठीक है। इसका फेस इस तरफ है और मैं चाहता हूँ, अच्छा ये भी क्लिप वही है, चलो इस क्लिप को रिप्लेस करते हैं, ठीक है, इसको रिप्लेस करते हैं। और मैं चाहता हूँ कि ये जो क्लिप है ये, ये तो आपने फ्रेम चूज़ किया जहाँ पे आपने प्ले हेड रख के रखा है, और इस वाले क्लिप का प्ले हेड यहाँ पर है, तो मैं चाहता हूँ कि ये वाला फ्रेम, जो ये वाला फ्रेम है, यहाँ, ये लेता हूँ जहाँ पे पूरा उल्टा है, ये वाला फ्रेम एज इट इज़ इस प्ले हेड का जो फ्रेम है वहाँ पर आ जाए। तो राइट क्लिक करो, replace with clip from match frame. अब एक एरर आया, एरर क्यों आया वो बता दूंगा मैं आपको, पहले थोड़ा सा और आगे लेता हूँ। ऐसे बंदा खड़ा है, from from source monitor match frame, अभी भी एरर आ रहा है। तो एक काम करते हैं, इस क्लिप को थोड़ा सा और छोटा करते हैं, अब रिप्लेस करता हूँ। देखा उसने ये वाला फ्रेम इस क्लिप के इस प्ले हेड पे जहां पर है सेम फ्रेम यहाँ पर लगाया और क्लिप को रिप्लेस कर दिया। वो वाला, वो वाला एरर क्यों आ रहा था, पहले तो चीज़ वो बतानी आपको ज़रूरी है। वो वाला एरर इसलिए आ रहा था क्योंकि मैं उसको बोल रहा था, क्योंकि मैं उसको बोल रहा था ये वो वाला फ्रेम इसलिए आ रहा था, मैं उसको बोल रहा था कि आप, आप ये वाला फ्रेम इस क्लिप का ये वाला फ्रेम इस क्लिप के ये जो जहाँ प्ले हेड है वहाँ पर ला दो। वो लाने को वो, वो काम करने गया, पर उसने देखा कि इस क्लिप में इससे पहले, इससे पहले इतने फ्रेम ही नहीं है, इस क्लिप से इतने पहले इतने फ्रेम नहीं है कि वो यहाँ पे फिल कर सके, तो इसलिए उसने वो एरर दिया। अगर बाद में होता है तो वो गैप छोड़ देता है, जैसे हमने बिन वाले केस में देखा था तो वो गैप छोड़ दिया था उसने, पर यहाँ पे वो फिल नहीं कर पा रहा है। देखना एरर यही देगा वो। राइट क्लिक कर रहा हूँ और ये उसने कहा था source clip lacks sufficient head material, मतलब इस सोर्स क्लिप में हेड की तरफ, इस तरफ से इतना मटेरियल ही नहीं है कि वो इतने पार्ट में कहीं फिल, पूरा फिल कर पाए। तो ये हमको ध्यान रखना पड़ता है कि उतना पार्ट होना चाहिए, अगर होगा तो वो फिल कर देगा, ठीक है। अभी कई बार ये आपको शायद समझ में आ गया होगा। अब कई बार क्या होता है, जैसे मेरा भी ये मैंने फुटेज वाली क्लिप है, ये वाली, ये मेरी सोर्स विंडो में ओपन है। आप तो सोर्स विंडो में काफ़ी क्लिप ओपन कर लेते हो ना, पता नहीं चलता है। आपने राइट क्लिक किया, अब replace with clip, अब ये किससे रिप्लेस होगी, क्योंकि सोर्स विंडो में पहले मैंने डांसिंग मैन खोला था और अब मैंने ये खोला है, किससे रिप्लेस होगी? इसी से रिप्लेस हुई। क्यों? क्योंकि सोर्स विंडो के अंदर एक्चुअली जो आप क्लिप पहले ओपन करते हो ना, वीडियो जो आप ओपन करते हो वो होते हैं उसके अंदर। देखिए डांसिंग मैन वाला सेलेक्टेड नहीं है, नीचे आके देखो डांसिंग मैन, इसमें ये जो तीन आइकन है उस पर क्लिक किया, डांसिंग मैन वाला सेलेक्टेड नहीं है, सोर्स फुटेज वाला सेलेक्टेड है। अगर मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा तो वो आ जाएगा, ठीक है। आपको बार बार इधर जाके ओपन करने की ज़रूरत एक्चुअली नहीं होती है। सोर्स विंडो के अंदर वो देखो तीन आ गए, सोर्स विंडो के अंदर वो खुले होते हैं, बस आपने सेलेक्ट अलग किया होता है। बस थोड़ा सा सोर्स मॉनिटर के बारे में भी आपने ये जान लिया, आपने सेलेक्ट किया होता है। मैं इसको चूज़ कर लूँगा तो ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया। आपने जो भी सिलेक्टेड होगा राइट क्लिक करो, replace with clip, match source from monitor, लो डॉक्टर वाली, डॉक्टर वाली क्लिप आ गई, ये लो डॉक्टर, लो डॉक्टर वाली क्लिप आ गई, ठीक है। तो यही है मैच फ्रेम और बहुत बेनिफिशियल होता है। मेरे साथ प्रॉब्लम हुआ था इसलिए मुझे पता है, और सबके साथ हुआ होगा, एक्चुअली सबके साथ होगा ही होगा ये चीज़, कभी ना कभी तो ये चीज़ होनी ही होनी है कि आपको replace with clip use करना पड़ेगा, नहीं तो भैया पुराना तरीका है, जो नई क्लिप है उसको वापस लेकर आओ और इस क्लिप के ऊपर से जो एग्जिस्टिंग क्लिप थी उसके ऊपर सारे इफेक्ट कॉपी पेस्ट करो, कॉपी करो और नई क्लिप पे पेस्ट करो, इस इफेक्ट को डिलीट करो। <laughs> ये कर सकते हो और क्या भाई, ठीक है। तो ये था replace with क्लिप्स। तो भैया ये था replace with clip, life saver है, बचा लेता है कई बार। <laughs> प्रीमियर में देखिए ट्रिक्स जाना बहुत ज़रूरी है, वरना आप फंस जाओगे। अगर इसको नहीं पता होगा तो वो क्या करेगा बेचारा, अ, या तो सारे इफेक्ट डिलीट कर, या तो क्लिप डिलीट करेगा फिर उनको दोबारा लगाएगा, या फिर अगर थोड़ा बहुत अकलमंदी उसने करी तो वो क्लिप टाइमलाइन के ऊपर लेकर आएगा, जो पुरानी क्लिप थी उससे सारे इफेक्ट कॉपी करेगा और इस वाले जो नई क्लिप है उसके ऊपर पेस्ट कर देगा, फिर पुरानी जो क्लिप थी उसको डिलीट करेगा और उसको खिसका के पोजीशन पे, नई वाली क्लिप को पोजीशन पे वहीं लाके छोड़ेगा जहाँ पर वो थी। वरना और जो और ज़्यादा स्मार्ट होगा वो क्या करेगा, replace with clip को यूज़ कर लेगा। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ प्रीमियर के सारे फीचर्स जानने आपको बहुत ज़रूरी है। कब कब साला कौन सा कहाँ काम आ जाता है पता नहीं चलता। तो अच्छा अगर तो समझ में आया हो और कभी भी फंसो तो आप इस, इस प्रॉब्लम से, अगर आती है प्रॉब्लम तो इस तरीके से आप निकल सकते हो, ठीक है। ओके, चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। सवाल हो तो कमेंट्स में पूछ लेना और लाइक शेयर करो भाई, ठीक है। चलो बाय बाय।